इनके खुद की राजनीतिक पहल, राजनीतिक समझ और विचारधारा की वजह से लोग आए। अगर कर्पूरी तो शायद लोग भी नहीं होते।
तो
एक वंचित आदमी को ताकत देना उससे बड़ा कोई रत्न हो सकता है। जो भारत रत्न जो मांग कर रहे हैं वो सिर्फ नन बेमतलब की बातें हैं, नॉन पॉलिटिकल, सिर्फ पॉलिटिकल एजेंडा है वो।
जननायक कर्पूरी ठाकुर नहीं होते तो मेरी मुंह की बात अभी वीरेंद्र यादव जी ने छीन ली। ना आज लालू होते, ना आज नीतीश होते, ना शरद होते, ना और जीतन राम मांझी जैसे नेता होते।
हर होना नहीं होना बड़ा मुद्दा नहीं था।
जी।
इनके पास एक विचार की ताकत थी, समाज की ताकत थी, सरोकार की ताकत थी, उन्हीं उन्हीं ताकतों ने इन्हें ताकतवर बनाया और उसमें इनका अपना संघर्ष था।
नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news, मैं हूं योगेश चक्रवर्ती और इस वक्त हम बिहार विधानसभा के परिसर में जननायक कर्पूरी ठाकुर की यादम कद प्रतिमा के ठीक सामने नीचे बैठे हैं। आज कर्पूरी जयंती है। कर्पूरी ठाकुर निन्यानवे साल के हो गए हैं। एक साल बाद उनकी सौवीं सालगिरह होगी और शताब्दी वर्ष में वे प्रवेश कर जाएंगे और अगले ही साल जो है लोकसभा का चुनाव होने वाला है। जैसा कि मैंने बताया कि आज जननायक कर्पूरी ठाकुर का निन्यानवा जन्मदिन है और इस मौके पर बिहार के तमाम राजनीतिक पार्टियां जो है इनका जन्मदिन जयंती धूमधाम से मना रही है। आप देख रहे हैं ये जो फूल माले सब बिखरे हुए हैं, यहाँ पर भी कर्पूरी जी को मुख्यमंत्री nitish kumar, डिप्टी सीएम tejashwi yadav और उनके कैबिनेट के नेता पुष्पांजलि करके सुबह गए हैं। हम आपको बता दें कि जातियों के लिए कुख्यात बिहार में जननायक कर्पूरी ठाकुर इकलौते ऐसे शख्स हैं जिनकी जो है जयंती तमाम पार्टियां, नेता और ऐसे लोग मनाते हैं जो इनके जाति से नहीं आते और ये एक गौरव का विषय है। लेकिन इसके पीछे जो असली मकसद है वो है वोट की राजनीति। तो आज हम इसी पर चर्चा करने वाले हैं कि जननायक कर्पूरी ठाकुर के कामों का मूल्यांकन राजनीतिक पार्टियां और नेता जो है वोट के आधार पर करते हैं। इसीलिए ये इकलौते ऐसे शख्स हैं जिनका तमाम जाति के छोटी बड़ी अगड़ी पिछड़ी तमाम जाति के नेता जो है इनका जयंती मनाते हैं, इनकी पुण्य तिथि मनाई जाती है। खबर है कि आने वाले 17 फरवरी को rjd जो है इनका पुण्यतिथि का अभी से ही तैयारी कर रही है। तो इन तमाम मसलों पर चर्चा के लिए हमारे साथ हर रोज़ की तरह वीरेंद्र यादव पत्रिका के संपादक वीरेंद्र जी मौजूद हैं। आइए उनसे बात करते हैं। वीरेंद्र जी, जननायक कर्पूरी ठाकुर जी का आज जयंती है, तो इस जयंती के मौके पे उनका माल्यार्पण सब कुछ किया गया है, कई समारोह हो रहे हैं पूरे पटना में।
जी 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 हाँ बिल्कुल। हम्म,
तो इतने सारे समारोह एक साथ कैसे देखते हैं, आखिर क्या वजह है कि मतलब कर्पूरी जी इतने लोकप्रिय हैं आज के दौर में भी?
जी जी। जैसा कि आपने कहा कि <clears throat> अब इन निन्यानवे साल के पूरे हो गए हैं, अगला सवा साल शुरू हो रहा है, अगले साल शताब्दी वर्ष मनाया जाएगा इनका, चुनाव भी अगले साल ही होना है। लेकिन जो वोट का बाजार है, कर्पूरी जी के नाम पर जो वोट का ध्रुवीकरण है बहुत ताकतवर है, इसलिए हर पार्टियां कर्पूरी जी के नाम पर अति पिछड़ी जातियों के वोटों को गोलबंद करना चाहती हैं। इसलिए भाजपा भी, rjd भी, जदयू भी, विभिन्न तरह के संगठन भी, सोशल संगठन है, वो भी कोशिश करते हैं कि कर्पूरी जी को याद कर हम उनके समाज को, उनका जो एक वर्गीय समाज था जिसे हम कहते हैं कि आज की तारीख में अति पिछड़ा कहते हैं, जिसका लोग उन्हीं का नेता मानते हैं। कर्पूरी जी को कोई पिछड़ा नेता जो लोग मानते हैं, उन्हीं के अति पिछड़ा के नेता कर्पूरी जी हैं। उस हिसाब से लोग उसका प्रयोग भी कर रहे हैं, इस्तेमाल भी कर रहे हैं कि ताकि अगली, अगले चुनाव में हर जब भी मौका है वोट का, इनके वोट नाम पे वोट को एकजुट कर सकें, जिसको हम कहते हैं कि ये कर्पूरी का वोट बाजार है।
जी जी।
कर्पूरी जी का वोट बाजार, कर्पूरी के नाम पर जो वोट है वो बड़ा हिस्सा है, कम से कम अट्ठाईस तीस फीसदी लोग हैं जो अति पिछड़ी जाति में आते हैं, जो कर्पूरी जी को अपना नेता मानते हैं। तो इसलिए स्वाभाविक रूप से लोग उस, उनको उनके नाम पे गोलबंदी की कोशिश करते हैं। आज हर पार्टी, आज भाजपा मैंने इनके जयंती के मौके पे भाजपा कार्यक्रम, भाजपा ने कार्यक्रम किया, जदयू ने किया। अगले सत्रह फरवरी को जब उनकी पुण्यतिथि होगी उस दिन rjd भी बड़े पैमाने पर कार्यक्रम की तैयारी कर रहा है।
आज भी rjd के कार्यालय में माल्यार्पण वगैरह हुए।
आज तो, आज तो उसको माल्यार्पण हुआ होगा, लेकिन बड़े पैमाने पर जो कार्यक्रम की तैयारी चल रही है वो सत्रह फरवरी के लिए तैयारी चल रही है, जिसमें कि पार्टी के सभी लोग लगेंगे कल से।
जी जी। हम्म, हम्म।
आज तो पुण्यतिथि मन, मन, मन रही थी इनकी, मतलब पुण्य जन्मदिन पे।
जी जी।
तो स्वाभाविक है कि जो वोट का जो वैल्यू है ना, कर्पूरी जी के नाम पर जो वोट का वैल्यू है, वोट का बाजार है, उसकी वजह से हर पार्टियां उनको अपना नेता मान रही हैं। अब एक और देखिएगा कि बिहार में हर जाति की जयंती मनती है, जाति के लोग मनाते हैं।
जी जी।
कल कर जयंती थी महाराणा प्रताप की, उस दिन राजपूतों ने जयंती मनाई। अगले महीने बाईस फरवरी को इनकी जयंती है सहजानंद सरस्वती की, उसके भूमिहार लोग लगे हुए हैं। भाजपा के एक सांसद हैं विवेक ठाकुर, उनके बल्कि बड़ा पीसी किया, उसमें कहा भी कि बाईस तारीख को हम मनाएंगे जयंती सहजानंद सरस्वती की, चूँकि सहजानंद भूमिहार थे, ये भूमिहार हैं। उस कार्यक्रम में अतिथि होंगे भाजपा के बड़े नेता केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी। तो ऐसे जब यादव की जयंती होती है तो कोई यादव संगठन मनाता है, राजपूत में राजपूत मनाता है, कहार में कहार मनाता है। अब देखिए जरासंध जयंती मनाई जाएगी तो सब कहार लोग मनाएंगे। अगर अभी चार पाँच सात दिन बाद आने वाली जयंती इनकी जगदेव प्रसाद जी की, उसको सब कुशवाहा लोग लगे हुए हैं, अलग अलग पार्टी के लोग, चाहे भाजपा के हों, कुशवाहा जदयू कुशवाहा हो, यार उनकी जयंती जो भी मनाए।
तो ये ये जो तमाम जो महापुरुष हैं, जो जगदेव बाबू हुए, karpoorithakur हुए, और आपने जरासंध का नाम लिया, और जो भी मतलब जाति के ऐसे शख्स हैं जिन्होंने कुछ ना कुछ मिसाल कायम की अपने जीवन में।
हम इसी ये कह रहे थे कि अन्य जो, जो अन्य जो महापुरुष हमारे समाज के हैं, कर्पूरी जी को छोड़ दीजिए तो सबकी जाति उनकी जाति के लोग मनाते हैं, उनकी जयंती जाति के लोग मनाते हैं।
हम्म,
कर्पूरी जी अकेला व्यक्ति हैं, जाति इनके नाम पे इन जाति के लोग कभी नहीं आते, दूसरे लोग मनाते हैं, चाहे वो rjd के यादव राजपूत भूमिहार हो, भाजपा के यादव राजपूत भूमिहार हो, मतलब हर पार्टी के नेता हैं, जाति जाति का बंधन इनके साथ नहीं है, जाति बाकी हर नेता के साथ जाति का बंधन है।
हम्म, हम्म, हम्म,
अगर जरासंध जयंती होगी तो कहार बनाएंगे, रविदास जयंती में चमार बनाएंगे, भोला प्रसाद शास्त्री की जयंती आएगी तो पासवान मनाएंगे।
हम्म, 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 हम्म,
तो जो जातियों का खेल है ना, उसमें एक अकेला नेता है कर्पूरी जी, जिनके पास कोई अपना कोई जाति बेस नहीं है, इसलिए हर कोई इनको जाति नेता मानता है।
हम्म, हम्म।
इसलिए इस सब जाति के नेता है कि इनका कोई अपना कोई बेस भी नहीं है जाति का।
ये एक चीज़ बताएं कि ऐसी क्या बात है जननायक karpoorithakur में कि आज मतलब इतने सालों बाद भी वे प्रासंगिक हैं, और वो कौन सी लकीर इन्होंने खींची है जिसके बदौलत इनके नाम पे जो है अति पिछड़ा आपने बताया, अति पिछड़ा का वोट गोलबंद हो जाता है। क्या सचमुच ऐसा है या एक ये ढोंग है सिर्फ?
नहीं नहीं, ढोंग की बात नहीं है, गोलबंद भी होता है, वोटों के गोलबंदी होती है, क्योंकि इनका जो बड़ा योगदान रहा विचार के स्तर पर हुआ।
हम्म,
सोशलिस्ट बिहार मूवमेंट चला, उसमें कुछ लोग थे, उसमें karpoorithakur जी थे, रामानंद तिवारी थे, बी एन मंडल थे, ये ऐसे कुछ लोग थे जिनके नाम पे बिहार में सोशलिस्ट मूवमेंट चला।
हम्म,
लंबे समय तो पार्टी के लीड भी लीड भी की है, ड्यूटी सी ड्यूटी सीएम बने, सीएम बने। पार्टी के आज लग समझिए कि बावन से लेकर अठासी जीत रही है, पार्टी के नेता ही रहे, कोई ना कोई धारा के, या इस धारा या उस धारा सोशलिस्ट धारा थी। तो एक बड़े लंबे समय तक इन्होंने पॉलिटिक्स में पॉलिटिक्स की, मतलब समाजवादी राजनीति की। जो जातियाँ कमजोर थी उस समय, मैंने बावन के बाद अब देखिएगा जब पॉलिटिक्स में आई है तो जाति चाहे पॉलिटिकल जो है स्ट्रॉन्ग, चाहे कुशवाहा हो, यादव हो, कुर्मी हो, जो पॉलिटिकल बहुत स्ट्रॉन्ग कमजोर जातियाँ थीं, उन जातियों को लीड उन्होंने किया।
हम्म, हम्म,
उसमें कोई यादव नेता नहीं था बावन सत्तावन साठ में, कोई कुर्मी नेता नहीं था, कोई कुशवाहा नेता नहीं था, सब नेता के लिए कर्पूरी जी थे।
हम्म,
तो जो गोलबंदी की जो क्षमता थी इनकी ना, जातियों को बांध के चलने के लिए, जाति के सरोकारों को जोड़ के आगे बढ़ने के लिए जो ताकत थी इनके पास में, जो समझ थी, वो किसी के पास नहीं थी उस, उस, उस दौर में। इसलिए सबने इनको नेता माना। आज अगर लालू जी मान रहे हैं, नीतीश जी मान रहे हैं, या सुशील मोदी भी कहते हैं कि हमारे नेता हैं, तो इसलिए कि नीतीश इनका जो योगदान था सामाजिक आधार पे, राजनीतिक आधार पे समाज को जोड़ने के लिए, समाज को मजबूत करने के लिए उसके कोई मिसाल नहीं है बिहार में। अकेले व्यक्ति थे जिनकी, जिन हर वर्गों को, खासकर गैर सवर्ण जो जातियाँ थीं, जिसको हम कहते हैं उसमें सत्ता से बहुत दूर थी, सत्ता कुछ जातियों को सीमित थी, उस दौर में ये सब जातियों को ताकतवर बना के जोड़ के एक नया ताकत खड़ा करी बिहार में, जिसको हम कहते हैं सोशलिस्ट मूवमेंट। बाद वही मूवमेंट वामपंथी भी हुआ, बाद में फिर laluyadav आए, नीतीश आए, सुशील मोदी आए, और जितने तमाम जातियों के जो पिछड़े नेता है, इनके खुद की राजनीतिक पहल, राजनीतिक समझ और विचारधारा की वजह से लोग आए। अगर कर्पूरी तो शायद लोग भी नहीं होते।
तो जी जी जी, जननायक कर्पूरी ठाकुर नहीं होते तो मेरी मुंह की बात अभी वीरेंद्र यादव जी ने छीन ली। ना आज लालू होते, ना आज नीतीश होते, ना शरद होते, ना और जीतन राम मांझी जैसे नेता होते, क्योंकि ये वही शख्स हैं जिन्होंने तमाम नेताओं को एक तरह से कहें कि राजनीति का गुर सिखाया, लोगों को एकजुट रखने का गुर सिखाया। ये क्षमता थी कर्पूरी ठाकुर में। कर्पूरी ठाकुर एक ऐसे शख्स हैं जिन्होंने पिछड़ी और अति पिछड़ी जातियों को गढ़ने का काम किया।
ये तो आपको
हम आपको बता दें कि कर्पूरी ठाकुर के तमाम लोग, जो तमाम जातियों के लोग हैं, जो उनका जयंती और पुण्यतिथि मनाते हैं, वो ऐसे ही नहीं मनाते। सर, जिस तरह से कर्पूरी ठाकुर ने एक विचारधारा क्रिएट किया, कहते हैं उनके पास खुद अच्छे कपड़े तक नहीं थे, झोपड़ी उनका घर आज भी है, तो तमाम कठिनाइयों के बावजूद उस दौर में जब कहते हैं कि जो पिछड़ी और अति पिछड़ी दलित लोगों को बोलने तक नहीं दिया जाता था और ये मुख्यमंत्री बन गए थे, तो कहीं ना कहीं एक आ, ये काफ़ी मतलब कुछ तो खास रहा होगा जिसकी वजह से आज लालू और नीतीश जैसे नेता लोग, सुशील जैसे मोदी जैसे नेता लोग मान रहे हैं।
हाँ बिल्कुल,
तो कुछ बताएं इनके बारे में कि जो
हम जी बता रहे जैसा ये जो कर्पूरी थे ना, वो थे मास्टर ट्रेनर। अभी सोचता था मास्टर ट्रेनर की सबको ट्रेनिंग देने वाले हैं, तो महा मास्टर ट्रेनर थे जिन्होंने पूरी समाज को ट्रेनिंग दिया, प्रशिक्षित किया, वैचारिक स्तर पे, समाज के स्तर पे, आंदोलन के स्तर पे भी।
जी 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 हम्म हम्म हम्म
अब घर होना नहीं होना बड़ा मुद्दा नहीं था, कोई घर से बड़ा नहीं बनता है, आदमी बनता है विचार से।
नहीं जी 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 जी
इनके पास विचार था, इनके पास एक समझ, सामाजिक समझ थी, सामाजिक सरोकार था, इसलिए बड़े नेता, इसलिए कि घर नहीं, बहुत लोगों का घर नहीं था।
हम्म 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 हम्म
ऐसे नहीं अकेले कर्पूरी का घर नहीं था, बहुत सारे थे उस दौर में थे, घर नहीं था अपना।
हम्म
भोला प्रसाद शास्त्री थे, जब सीएम बने तो उनका घर नहीं था।
हम्म हम्म
घर होना नहीं होना बड़ा मुद्दा नहीं था।
जी जी
इनके पास एक विचार की ताकत थी, समाज की ताकत थी, सरोकार की ताकत थी, उन्हीं उन्हीं ताकतों ने इन्हें ताकतवर बनाया और उसमें इनका अपना संघर्ष था।
हम्म हम्म जी जी जी
तो मेरा मानना है कि कर्पूरी जी का जो संघर्ष था, सिर्फ विचार का आधार का था, समाज का था, सरोकार का था। उन्हीं सरोकारों को पॉलिटिक्स करते रहे सब दिन। उन्होंने अपनी सुविधाओं का ख्याल नहीं रखा, लेकिन समाज का जो सबसे वंचित वर्ग था उसकी सुविधाएं उनको तक कैसे पहुँचे, सत्ता उन तक कैसे पहुँचे, उसके लिए क्या रणनीति बनेगी, कैसे स्ट्रेटजी होगी ताकि समाज का वंचित वर्ग भी सत्ता का हिस्सेदार बन सके। जो करना कर सकते थे इन्होंने किया, आजीवन यही करते रहे। इनको अपनी सुविधाओं के लिए बहुत ख्याल नहीं रखा, चूँकि वो सबसे अलग नहीं थे तो अपना कुछ था नहीं इनका। कर्पूरी ठाकुर मतलब अकेले एक व्यक्ति का नाम था, एक जमात का नाम था, एक सरोकार का नाम था, एक विचार का नाम था। कर्पूरी जब व्यक्ति नहीं थे बल्कि एक संस्था थे, संस्था विचार की संस्था थे, धारा की संस्था थे।
तो जननायक कोई ऐसे ही नहीं कहलाता। अगर कर्पूरी ठाकुर जननायक कहलाते हैं तो इसके पीछे उनका विचार, उनका सिद्धांत और सबसे बड़ा जो है वो जनता के प्रति कमिटमेंट, जो एक बड़ी आबादी कहते हैं उसको लेकर के कमिटमेंट। हम देखते हैं कि अक्सर कर्पूरी ठाकुर जी को भारत रत्न दिए जाने की भी मांग उठती रही है। जब तमाम जातियों के नेता, बड़े नेता जो हैं वो इनकी जयंती मनाते हैं, पुण्यतिथि मनाते हैं, आखिर क्या वजह है कि इतने सालों बाद भी इनको भारत रत्न के योग्य नहीं समझा गया, जबकि कहीं ना कहीं कर्पूरी ठाकुर एक ऐसे नेता हैं जिन्होंने ज़मीनी स्तर पर बदलाव लाने का काम किया और एक ऐसी लकीर खींचा कि मतलब कि इनके सामने कोई बड़ी लकीर अभी तक तो मुझे नहीं लगता कि जो जननायक कहलाए हों।
तो क्या आपको लगता है कि भारत रत्न मिल जाना जननायक से बड़ा हो जाएगा वो? भारत रत्न कोई मुद्दा ही नहीं है। भारत रत्न मिलना नहीं मिलना ये पॉलिटिकल निर्णय होता है, किसी का योगदान का बहुत बड़ा योगदान नहीं होता है, लेकिन जो इनको सम्मान मिला समाज का, जो इनको नेतृत्व का मौका मिला, जो इन्होंने समाज को दिया, उसके तुलना भारत रत्न कहीं कुछ नहीं है।
जी जी। हम्म
भारत रत्न क्या है? एक पॉलिटिकल एजेंडा है। ये कुछ लोगों को मतलब थोप देने का तरीका है। कोई काम का तो आधार थोड़ा कोई भारत रत्न मिलता है किसी को।
हम्म हम्म
काम जो उन्होंने किया, जमीन पर काम किया, दिख रहा है। आप हम यहाँ खड़े हैं, हम भी भारत रत्न उनके लिए हैं। जिस जिस बात की बात करते हैं कि भारत रत्न क्या करते लेके गए, क्या मिल जाएगा उसे? जो काम किया इन्होंने समाज में बदलाव का, जातियों के सशक्तिकरण का, जो समाज का वंचित वर्ग था उनकी ताकतवर बनाने का, उससे बड़ा रत्न क्या हो सकता है दुनिया में? कि हम लोग भारत रत्न के पीछे मर रहे हैं कि भारत रत्न, भारत रत्न, उसका क्या मतलब है? जो रत्न गढ़ा है पूरे गाँव गाँव में, उसका कोई जवाब है?
जी जी
हम लोग कल एक कार्यक्रम में थे, एक दुर्गा प्रसाद पूर्व विधायक थे, वो अपनी कहानी सुना रहे थे कल, इन्हीं से जुड़ा हुआ कहानियाँ थी।
जी जी। हम्म हम्म।
ऐसी कहानियाँ थी कि उसका भारत में कहीं ठहरता ही नहीं है। एक वंचित आदमी को ताकत देना, उससे बड़ा कोई रत्न हो सकता है? जो भारत रत्न जो मांग कर रहे हैं वो सिर्फ नन बेमतलब की बातें हैं, नॉन पॉलिटिकल, सिर्फ पॉलिटिकल एजेंडा है वो, उसका सोशल मूवमेंट, इनके जो योगदान सामाजिक, उसके कोई संबंध नहीं है। भारत रत्न अभी जगह चीज़ें हैं, मिलना नहीं मिलना सरकार का निर्णय होता है, हम हमारे कुछ नहीं।
नहीं, वो सरकार का निर्णय तो ज़रूर होता है। मैंने अभी भी इससे पहले भी आपसे सवाल किया था कि जो नेता हैं, सुशील मोदी हैं, nitish kumar हैं, laluyadav हैं और इनके साथ जीतन राम मांझी हैं, जैसे तमाम नेताओं ने इनसे ट्रेनिंग ली, इनको जननायक कहते हैं वो लोग, इनके बारे में अच्छे अच्छे विचार, इनके सिद्धांत के प्रति अपने आप को कहते हैं कि मतलब हम उनके सिद्धांत को सैल्यूट करते हैं, जिस तरह उन्होंने जिया, इनकी ईमानदारी की गाथा मतलब गाई जाती है पूरे बिहार में। तो वो नेता, हमारे कहने का मतलब है कि सिर्फ वोट के लिए ढोंग करते हैं ना एक तरह से। तो
देखिए, ढोंग करना नहीं करना बड़ा मुद्दा नहीं है। सवाल फिर करें कि भारत रत्न होना कोई मुद्दा ही नहीं है, भारत रत्न मिलना कोई मुद्दा ही नहीं है। अगर भारत रत्न मिल जाता है कर्पूरी जी को या मिल भी जाता है तो क्या आप nitish kumar का औचित्य भुला देंगे? उनकी जो पिता भूल देंगे, नीतीश सुशील मोदी को पिता भूल देंगे, भुला जाएंगे आप? क्या laluyadav की समाज सामाजिक उपयोगिता भूल जाइएगा आप? जो लोगों ने, जिन लोगों को उन्होंने पैदा किया, खड़ा किया पॉलिटिक्स में, सत्ता दी और सत्ता में उनका हिस्सेदारी दी, वह भूल जाइएगा आप। तो भारत रत्न का कोई भी जो कर्पूरी जी ने काम किया उसका भारत रत्न होने और नहीं होने उसका मतलब ही नहीं है, मिलता है नहीं मिलता है। भारत रत्न मिलेगा, एक नाम के आगे जुड़ जाएगा भारत रत्न karpoorithakur, और सौ लोगों के नाम पे आगे जुड़ा हुआ है भारत रत्न karpoorithakur।
नहीं, आयाम कहते हैं कि आयाम का विस्तार हो जाता है उनकी।
आए नहीं, आयाम बौना हो जाएगा उससे। सौ लोगों में भारत रत्न मिला हुआ है, जननायक किसको मिला है? आप आज हर गली में कर्पूरी की कहानी सुनी जाती हैं, बताई जाती हैं, कोई भारत रत्न से बड़ी छोटी चीज़ है क्या वो? तो भारत रत्न तो सिर्फ पॉलिटिकल एजेंडा है, कोई मतलब नहीं है। जो कर्पूरी जी ने काम किया, अगर आज हर व्यक्ति की जुबान पे karpoorithakur हैं, आज हर आदमी या हर पार्टी जयंती मना रही karpoorithakur की, इसलिए नहीं कि ये भारत रत्न हैं, इसलिए कि ये जन रत्न थे, जन जन के जनता को ताकत देने वाले बड़का सुक्का का तो उसको वेपर लाइट की का उसको हम कहते हैं ट्रांसफार्मर है, नहीं बल्कि कि ट्रांस जहाँ बिजली पैदा होती है ना, थर्मल पावर थे ये।
हम्म, हम्म। थर्मल पावर थे। हम्म, हम्म,
जब थर्मल पावर हो तो उसमें कोई बड़का बॉल लगाने का मतलब है कि ये भारत रत्न ठोक दीजिए, इसमें कोई मतलब नहीं है। ये कर्पूरी जी का जो नाम है वही कर पर्याप्त है।
हम्म, हम्म।
भारत रत्न से बड़ी चीज़ है, अपने आप में karpoorithakur होना ही बड़ा चीज़ है भारत रत्न से। इसलिए हमको लगता है कि भारत रत्न का कोई औचित्य ही नहीं है। कर्पूरी जी का नाम ही किसी भी रत्न से बहुत भारी है। और उसका, उसका ठीक है, पॉलिटिकल एजेंडा लोग मांग करते रहेंगे।
चलिए, जैसे कि हम लोग बातचीत की शुरुआत में कहे थे कि एक साल बाद जो है लोकसभा के चुनाव होने हैं और बिहार का बेटा nitish kumar जो है पीएम पद के दावेदार होने जा रहे हैं, तो karpoorithakur का जो सिद्धांत विचार और जो इनका सामाजिक समीकरण था, सामाजिक न्याय की बात जो इन्होंने की थी, वो सब उनको काम आने वाला है।
देखिए, हम तो ऐसी बात सहमत नहीं आपके कि सीएम पीएम के उम्मीदवार बन रहे अपने nitish kumar जी, चाहने से कोई नहीं बनता है, पॉलिटिकल समीकरण बनता है आदमी।
जी जी।
लेकिन nitish kumar अगर खड़ा है तो सिर्फ karpoorithakur कारण खड़ा है, अगर laluyadav खड़ा है तो सिर्फ karpoorithakur कारण खड़ा है, सुशील मोदी हैं karpoorithakur खड़ा खड़ा है, इनका जो योगदान था सामाजिक बदलाव में उस कारण खड़ा है। तो पीएम बनना नहीं बनना बड़ी चीज़, वो अलग मुद्दा है, लेकिन उनका खड़ा होना ही karpoorithakur की उपयोगिता है, औचित्य है और प्रासंगिकता है। बस मेरा इतना ही कहना है।
नहीं, मेरा सवाल ये था, आप शायद उसको गलत ढंग से समझे। हमारा सवाल ये था कि अगर सीएम nitish kumar पीएम पद के दावेदार होते हैं तो क्या जो पिछड़ा वोट बैंक है खुल कर के जो आप कहते हैं कि वोट के आधार बन गए हैं, इसीलिए इनका जो है तमाम ऐसे लोग जो है कि पुण्यतिथि और जयंती मनाते हैं जो इनके जाति से नहीं है, बावजूद मनाया जाता है और बिहार के एक लौते ऐसे शख्स हैं।
हम्म, हम्म, जी बिल्कुल।
तो क्या इसका फ़ायदा nitish kumar को वोट वोट बैंक के रूप में मिलेगा?
फिर नीतीश फिर फिर नीतीश को क्यों बार बार बीच में ला रहे हैं आप?
क्योंकि वोट बैंक की बात हम लोगों ने की थी, वोट
कोई मतलब नहीं वोट बैंक को नीतीश का अकेला थोड़ा जो जिस वर्ग का प्रति प्रति कर थे नीतीश का थोड़ा कोई एक जाति का वोट है या किसी पार्टी नेता का वोट है। बार बार नीतीश के उसको फायदा होगा उसमें, सुशील मोदी को फायदा, laluyadav को फायदा होगा। जो जातियों में जागृति आई है विभिन्न जातियों में, सब अपना हिस्सा चाह खोजता है, तो हिस्सा चाहे जहाँ मिल जाए हमको, rjd मिल जाए, भाजपा मिल जाए, जदयू मिल जाए, कहूँ मिल जाए। आदमी को जो जिस जो भूख पैदा हुई लोगों के अंदर में, सत्ता की भूख पैदा हुई है, karpoori thakur के संघर्ष के कारण हुई है। उन्होंने जो लंबे समय तक संघर्ष किया उसकी वजह से हुई है। तो कोई पीएम बनता है, कोई सीएम बनता है, वो संजोग है, समीकरण है। लेकिन कर्पूरी जी जो योगदान है वो किसी के वोट के ठेकेदारी का एजेंडा नहीं है वो कि भाई फलाना जो, लेकिन वो एक मुद्दा है कि उनके नाम पे गोलबंदी होती है, लोग कोशिश कर रहे हैं।
नीतीश जी 2024 के लोकसभा चुनाव में जेडीयू या rjd महागठबंधन की ओर से जो भी है वो प्रधानमंत्री पद के दावेदार होंगे।
ये आपका, ये आप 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 मानिए, हम क्या कर रहे हैं, हम कुछ कर नहीं रहे उस बारे में, हम तो मान, अरे जब आपने हम, हम आप मानिए कहिए, हम कहाँ कुछ कर रहे हैं उसमें, आप कहिए कि पीएम वही हो जाएगा अगली बार, हम कुछ कर रहे हैं उसमें, लेकिन उसका वोट से कोई संबंध नहीं है, <laughs> उसका कोई वोट संबंध नहीं है।
ये मैं नहीं कह रहा हूँ, जेडीयू के नेता कह रहे हैं। मैं क्यों मान लूँगा? मैं, मैं तो आपसे सवाल पूछ रहा हूँ। नहीं यार,
ये कर रहे हैं हम
नहीं नहीं, मैं ये कह रहा हूँ भैया कि क्या पिछड़ा वोट उनके पक्ष में गोलबंद होगा?
क्यों उनके पक्ष में गोलबंद क्यों नहीं होगा? भाई समीकरण जो कर ले अपने पक्ष में, हम फिर बात फिर वही कर रहे हैं बात बात कि आप नीतीश को ठोके मत खूंटे पे लाके उनके टांग मत दीजिए फोटो उनके नीचे कि हम भी बराबर हैं, ऐसा नहीं है।
समीकरण जो हम्म, हम्म,
समीकरण हम कोशिश कर रहा है, पीछा वोट किसी का बंधुआ वोट नहीं ना है जी कि फलाना का बंधुआ वोट है, वही जो जोड़ लेगा उसको अपना गोदी लगा गला लगा लेगा हो जाएगा वो।
जी
तो उसमें कहाँ कह रहे हैं कि नीतीश कर, लालू जी नहीं कर रहे किए हैं, भाजपा नहीं करती है, कौन नहीं कर रहा है, आरएसपी के upendra kushwaha नहीं कर रहे हैं, राजेंद्र रामाजी नहीं कर रहे हैं, कौन नहीं करता है?
हम्म, हम्म।
सत्ता के लिए सबको वोट चाहिए, वोट के अलग अलग मुद्दे होते हैं, अलग अलग सरोकार होता है, अलग अलग समझ होती है। तो जनता किस मुद्दे पे किस नेता के साथ जुड़ जाए, कोई पॉलिटिकल परिभाषा इसका नहीं है। समीकरण कभी कहीं कोई जा सकता है, कोई वोट कोई कहीं किसी वजह से, एक चुनाव में हम वोट देते हैं किसी और को, दूसरे को दे देते हैं, क्या अंतर पड़ता है उसका? वो तो हमारा तत्कालिक समीकरण क्या है, एक वोटर का किसी नेता के प्रति, उसकी धारा के प्रति, उसके विचार के प्रति क्या विश्वसनीयता है, क्या औचित्य है, वो समझता है वोटर, तब वोट देता है किसी के पक्ष में। लेकिन किसी कर्पूरी के नाम पे किसी को वोट मिल सकता है भाई, अगर भाजपा कार्यक्रम कर रही है तो उसको लगता है हमें वोट मिलेगा karpoorithakur के नाम पे, rjd करेगा तो उसको लगता है हमको मिलेगा, जदयू किया तो लगता है हमको मिलेगा, तो उसमें सबको लगता है हमको ही मिलेगा, तो हम क्योंकि फलाना को ही मिलेगा।
मतलब एक सिद्धांत की बात करने वाले karpoorithakur एक विचारधारा जिसे कहते हैं कि karpoorithakur एक व्यक्ति नहीं थे, एक विचारधारा थे, तो क्या उनके नाम पर वोटों की गोलबंदी किसी भी सिद्धांत और विचारधारा रखने वाले नेता पार्टी की हो जाएगी?
सबूत रख रहे हैं, फिर बात वही कर रहे हैं कि उस समीकरण क्या बनता है, कौन कितना जनता को अपने पक्ष में मोड़ लेता है, इसमें निर्भर करता है। किसी का पोजीशन पर कोई वोट मिलता है, समीकरण से वोट मिलता है, समीकरण जिसके पक्ष बन जाए उसमें कर्पूरी जयंती से कोई मतलब उसमें।
ये ये मानते हैं कि नहीं आपकी कर्पूरी जी जिस बात पे हम लोगों ने बहस की शुरुआत की थी कि वोटों के आधार, जो वोट बैंक के लिए इनकी जयंती लोग आज की तारीख में मनाते हैं।
हाँ ठीक, बिल्कुल सही बात है, एकदम सही बात है। वोट सबको चाहिए, तो जो जिस प्रतिनिधि का वोट होता है अपने पक्ष में करना चाहता है उसमें गलत क्या है?
जी जी।
हर कोई चाहता है हमारे पक्ष में आ जाए वोट, इसमें तो हर कोई पॉलिटिकल प्रोसेस है, इसमें कहाँ कुछ गलत है इसमें।
हम्म, हम्म, हम्म।
लेकिन कोई वोट किसी के नाम पे किसी को मिल जाएगा, इसकी कोई गारंटी थोड़े है।
इसकी गारंटी नहीं है। और सच्चाई ये भी है कि भले ही कर्पूरी ठाकुर के सिद्धांतों का मानने का दावा तमाम राजनीतिक दल और नेता करते हों।